Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। जनाब दिखलाजा का फिर नया एपिसोड जो है अगेन दिखाता है कि वो कितना ज़्यादा बायस्ड है और कितनी ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं जनाब को। सबसे पहले तो बात करते हैं कि उन्होंने जो कॉस्ट्यूम्स लिया था इस बार, वो कॉस्ट्यूम थोड़ा सा टिपिकल कॉस्ट्यूम था और उसकी जो एस्थेटिक थी वो बहुत टिपिकल थी, जिसमें कि जो बंदा है उसको भी बहुत देर मेकअप करना पड़ता है और उससे उसको प्रॉब्लम भी होती है। सेकेंडली उसके साथ में जिस तरह का रंग रूप आप लेकर वहाँ पे जाते हो तो वो भी अपने आप में टिपिकल है, क्योंकि उसमें एक कॉस्ट्यूम, एक फेस मास्क के ऊपर एक और फेस मास्क था, तो नेचुरली आपको ब्रीदिंग उसमें थोड़ा सा कम होगा। ठीक है, अब दूसरी तरफ बात करते हैं शिव की। शिव ने भी जो कॉस्ट्यूम जो है पहना था वो भी कुछ इसी टाइप का था कि जिसमें बहुत ज़्यादा एस्थेटिक मेकअप जो यूज़ किया गया था और उसके भी चेहरे को पूरा बिगाड़ कर पूरा बहुत सारे फोड़े और ये सब चीज़ें दिखा दी थी और साथ साथ उसके पीठ पे बम्प भी दिखाया था। उस बम्प के लिए भी उसने डेफिनेटली कुछ ना कुछ वज़न भी कैरी किया होगा। अब देखा जाए तो दोनों में से किसी की भी एस्थेटिक को कम नहीं माना जा सकता। दोनों ने बहुत ही अच्छा जो है एस्थेटिक लिया था और वो जो लिया था उसके अंदर उनको आसान नहीं था वो सब परफॉर्मेंस करना उस एस्थेटिक के अंदर। तो इसको देखते हुए अब फैसला जो होना चाहिए था वो डांस के ऊपर होना चाहिए था कि किसने कितना अच्छा डांस किया। आप दोनों परफॉर्मेंस को अच्छी तरह से देख लीजिए। डांस जो है ना वो शिव वाले में ज़्यादा था एज़ कंपेयर टू जनाब के। जनाब के परफॉर्मेंस के अंदर बहुत सारे सिनेमैटिक एक्ट्स डाले गए थे, बहुत सारे विजुअल ऐड किए गए थे। वो विजुअल जो ऐड किए गए थे और जिस तरह से वो प्लान किया गया था वो पूरा एक्ट देखा जाए तो एक कोरियोग्राफर एक्ट था और उसमें इतनी सारी टीम ने उसको हेल्प करी उसको लाइव बनाने में उस टाइम पर। तो देखा जाए तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा तारीफ़ जो मिलनी चाहिए वो मिलनी चाहिए कोरियोग्राफर को, जो उनके कोरियोग्राफर ने जिस तरह से ये प्लान किया, जिस तरह दिखाया, एक एक मूवमेंट को, जो डॉल है डॉल को किस तरह से वो क्रैक करते हुए आवाज़ निकालते थे और उसके साथ साथ जो है ना वो लड़की जो थी कोरियोग्राफर सेम वही एक्ट करती थी। तो देखा जाए तो इसमें काफ़ी हद तक जो है कोरियोग्राफर ने बहुत ही अच्छा काम किया है, उसी के लिए वो तारीफ़ मिल रही है। अब अगर आप ये बहुत अच्छा मेकअप करके वहाँ पर आके थोड़ा सा डांस करते हैं जिसमें कि डांस है नहीं ज़्यादा, तो फिर आपकी तारीफ़ इतनी कैसे हो सकती है। दूसरी तरफ शिव ने एक एक तरफ जो है ना वो डांस अच्छा किया, उसके उसमें विजुअल इफ़ेक्ट्स जो होते हैं वो इतने ज़्यादा हाई नहीं थे, वो सिर्फ और सिर्फ मेकअप और उनकी एक्टिंग और उनके डांस से दिखाई दे रहे थे। और इसके लिए भी जजों ने ये कहा इसमें हमें डांस थोड़ा सा कम लगा। अगर आप दोनों को कंपेयर करके देखें तो डांस जो है जनाब वाले में कम था, ना कि शिव वाले में कम था। इसीलिए बहुत ज़्यादा लोग ये कह रहे हैं इस बात को कि ये बायस्ड शो हो गया है और शिव को जो है यहाँ पर जो है प्रमोट नहीं किया गया या शिव को न्याय संगत जो है स्कोर नहीं मिला। आप उसको कमेंट बॉक्स देखिए, भरा पड़ा है जिसमें वो लिखा हुआ है कि जजेस क्यों करके बायस हो रहे हैं और क्यों करके उसको अधिकतर जो अच्छे कमेंट्स नहीं दे रहे हैं और ना ही अच्छे नंबर दे रहे हैं। अच्छा एक बात बताइए, क्या हर आने वाला जज जो है उसको जनाब के अंदर शाहरुख खान दिखाई देता है? हो सकता है किसी को कोई और एक्टर दिखाई दे, किसी को कुछ और दिखाई दे और हो सकता है किसी को कुछ भी ना दिखाई दे। तो ये भी इस चीज़ को दिखाता है कि जितने भी जजेस आते हैं, जो गेस्ट जजेस आते हैं, उन सबको स्क्रिप्ट दी जाती है। अच्छा देखिए, ये डांस परफॉर्मेंस हुआ और डांस परफॉर्मेंस के बाद में फराह मैम क्या कहती हैं कि जो ये जो है ना, ये हमारा जो है, हमारे शो का शाहरुख है और जिस तरह से ये दिखाई दे रहा है ये ऐसा है नहीं, ये बहुत ही खूबसूरत है। और उसके बाद में उसको मौका मिला इस बात को कि जाओ जाके ये मेकअप रिमूव करके और अपने असली लुक में वहाँ पर आओ। ये मौका आपने शिव को क्यों नहीं दिया? क्या शिव की लुक में कोई भी प्रॉब्लम है जो आपने खाली एक के लिए ये सब बात कही? मतलब परफॉर्मेंस में प्रेफरेंस जो है ना, और इन सब कमेंट्स में प्रेफरेंस किसी एक आदमी को और दूसरे आदमी को नेगलेक्ट करना, ये कहाँ की बात है? और इस तरीके से आप जो है उनको हेल्प कर रहे हो। देखिए, हमने रेडिट पे एक बात पढ़ी थी जिसमें ये बोला गया था कि ये जो है जनाब जो हैं, ये अपने जो इनका ढाबा चल रहा है, मैडम का जो ढाबा है, उसकी वजह से चल रहे हैं और बिरयानी इनकी ज़्यादा फेमस हो रही है। अगर कल को ये जीत जाते हैं तो क्या कहा जाएगा कि बिरयानी चल गई और बिरयानी से जीत गए, और बिरयानी किसने बनाई? वो भी उसने बनाई, मैडम ने बनाई, तो नाम किसका होगा? मैडम का होगा। तो यानी कि मैडम की बिरयानी जीत गई और जनाब तो पता नहीं कहाँ हैं, ठीक है। और देखा जाए तो सॉरी सॉरी ये कहना चाहिए कि मैडम की नहीं, वो भी बिरयानी किसी और की थी, तो क्रेडिट उसके पास क्यों ना जाए? मैडम तो झूठ बोलती ही बोलती ही रहती हैं। इससे पहले भी एक शो के अंदर जो जनाब थे वो सेम कॉस्ट्यूम्स पहन कर आए, जैसा कि वो जजेस बैठे हुए थे ना, उन लोगों ने पहन रखे थे, उसी तरीके से एक्ट किया। तो वहाँ पर ये बात हुई कि भाई अच्छा, ये हमको देखकर सेम कॉस्ट्यूम्स, और यानी कि उन्हें क्या पता नहीं था कि कौन सा कॉस्ट्यूम आने वाला है, या मतलब क्या रेडीमेड एकदम से मिल जाते हैं कि एक टी शर्ट वही दे दो जो अभी जो अभी जो है हमारे जजेस लेकर गए हैं, ऐसा पॉसिबल है क्या? तो ये सारी सारी चीज़ें प्री प्लान्ड होती हैं, हर मोमेंट प्री प्लान्ड होता है। इवन देन जो गेस्ट जज जो है ना, किसके साथ में क्या डांस करेगा, कितना करेगा, वो सारे के सारे रिहर्सल भी हो जाते हैं, सब कुछ हो जाते हैं। उसके बाद में ही वो एक्ट करके ये सब करते हैं। तो कुल मिला के ये है कि आप एक को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं और दूसरे को नेगलेक्ट करते हैं।
जनाब के परफॉर्मेंस के जो विजुअल्स थे वो वाकई में स्टेज के लिए बहुत ही टिपिकल विजुअल्स थे और बहुत ज़्यादा मुश्किल थे और बहुत ज़्यादा अच्छे यूज़ किए गए थे। तो इसके लिए तो उनको फुल मार्क्स मिलने चाहिए। लेकिन देखिए, दूसरों को कहा जाता है कि अब कंपटीशन टफ होता जा रहा है, टफ होता जा रहा है, अब आपको डांस की तरफ ध्यान देना चाहिए, अब जर्नी वैसी है और अब हम उस तरीके से नहीं देखेंगे। लेकिन यहाँ कुछ नहीं कहा जा रहा। और उसके बाद में मैं ये नहीं कह रहा किसी के हेल्थ पे इशू नहीं उठा रहा, लेकिन यहाँ देखने वाली बात है कि हर डांस के परफॉर्मेंस के बाद में वो बुरी तरह से हाँफने लगते हैं। सेम इस बार भी हुआ। तो बेसिकली समझा क्या गया कि भी कॉस्ट्यूम ऐसा था तो उसकी वजह से उनको सांस की प्रॉब्लम हुई। भी कॉस्ट्यूम और इन सब की बात करें तो आप अच्छी तरह से सांस लेने के लिए आपको ऐसा नहीं है, जब ये सब किया जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है, आपके सेफ्टी फीचर्स का ध्यान रखा जाता है, आप कहीं हार्नेस वगैरह यूज़ कर रहे हैं उसका ध्यान रखा जाता है। प्रोफेशनल जो होते हैं वहाँ पर वो ये सब चीज़ें क्रिएट करते हैं, मैनेज करते हैं और ये सब चीज़ें एग्जीक्यूट करते हैं। हर बार, अधिकतर बार जनाब जो गाना चूज़ करते हैं वो सारे सारे शाहरुख खान के गाने होते हैं। तो एक तरीके से धीरे धीरे करके पोर्ट्रे किया जा रहा है कि ये शाहरुख खान का मतलब अभी क्या कहें, डुप्लीकेट भी नहीं कह सकते, क्या कहें इसको, क्या कहें। बेसिकली देखा जाए तो ये कहीं से भी आसपास भी शाहरुख खान के पास में नहीं है, लेकिन ये जो कहना चाह रहे हैं वो हमें तो दिखाई नहीं देता, बाकी लोगों को दिखाई देता है या नहीं दिखाई देता। हमारे हिसाब से तो ये जो राउंड चूज़ किया गया था, कॉस्ट्यूम राउंड चूज़ किया गया था, ये बेसिक बेसिकली देखा जाए तो डांस में हर्डल था और प्रॉपर तरीके से उसकी वजह से उतने अच्छे डांसेस नहीं आ सकते थे। आप कोई ये प्रॉप राउंड भी दे सकते थे किसी को, हर एक किसी को कोई ना कोई प्रॉप यूज़ करना है। अभी आपने कुछ ही दिन पहले देखा होगा कि वो जो बाल्टी यूज़ की गई थी वो कितनी अच्छी तरीके से एज ए प्रॉप यूज़ की गई थी, बहुत ही बढ़िया तरीके से यूज़ की गई थी। और इस वाले एपिसोड में भी लैंप को जो किस तरीके से उसने पेश किया और कितना खूबसूरत और कितना अच्छा डांस किया, यानी वो परफॉर्मेंस ऐसी थी, उस परफॉर्मेंस के अंदर बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि जो कोरियोग्राफर है वो कोरियोग्राफर कौन है और डांसर कौन है, मतलब सेलिब्रिटी कौन है। सेलिब्रिटी ने एक तरह से देखा जाए तो कोरियोग्राफर खा गया था, इतना अच्छा उस लड़की ने डांस किया था। चलिए देखते हैं आगे डांस जीतता है या फिर ये जो ड्रामे, लटके झटके, प्रमोशन और टीआरपी, वोटिंग, ये सब जीतती है। देखते हैं ये डांस शो है या फिर ये भी एक तरह से ड्रामा शो बन के रह जाता है। तो इस पॉडकास्ट को हम यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। ये पॉडकास्ट आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। अपने लोगों का ख्याल रखिए। थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।